नमस्कार दोस्तों, Vastu GYAN में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे रसोई घर के बारे में। रसोई घर किसी भी घर का एक महत्वपूर्ण भाग होता है। रसोई घर जहां भोजन बनाया जाता है, लेकिन रसोई घर में भोजन की योग्यता को बढ़ाने के लिए यहाँ vastu का होना जरूरी है। Vastu shastra के अनुसार बना रसोई घर न केवल अच्छी सेहत और सकारात्मक ऊर्जा देता है, बल्कि घर की धन दौलत और सुख समृद्धि को बढ़ाने के लिए विशेषकर फलदायी होता है। लेकिन Vastu shastra के उल्ट बनाई गई रसोई Kitchen एक्सीडेंट को बढ़ावा देती है और साथ ही घर के अनचाहे मेहमानों की संख्या में वृद्धि करती है। इसके अलावा रसोई घर का vastu खराब होने पर उसका सबसे ज्यादा असर स्त्रियों या गृहिणियों पर पड़ता है, क्योंकि यह अपना ज्यादा समय रसोई घर में ही बिताती हैं। घर के अन्य सदस्यों का स्वास्थ्य भी ठीक नहीं रह पाता है। इसीलिए अगर घर में रसोई घर बनाते समय Vastu shastra के कुछ नियमों का पालन किया जाए तो इससे रसोई घर के सारे अशुभ प्रभावों को खत्म किया जा सकता है। इसलिए दोस्तों, आइए जानते हैं कि Vastu shastra के अनुसार रसोई घर का निर्माण किस दिशा में शुभ होता है और किस दिशा में अशुभ होता है। Vastu shastra के अनुसार घर या भवन में रसोई घर बनाने का सर्वश्रेष्ठ स्थान दक्षिण पूर्व या अग्नि कोण होता है। इस दिशा में अग्नि देवता का वास होता है, इसलिए यह दिशा अग्नि से संबंधित सभी कार्यों को करने के लिए बहुत ही उत्तम मानी जाती है। इस दिशा में रसोई घर होने से घर की महिलाओं का स्वास्थ्य हमेशा ठीक रहता है, वे मानसिक तौर पर शांत रहती हैं और वह हमेशा खुश रहती हैं। इसके अलावा इस स्थान पर रसोई घर होने से घर में धन दौलत की वृद्धि होती है और घर के सदस्य हमेशा सुखी और स्वस्थ जीवन व्यतीत करते हैं। घर में भोजन की कभी कोई कमी नहीं रहती, भोजन बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और घर में निवास करने वाले सदस्यों की पाचन शक्ति ठीक रहती है। इसलिए घर में रसोई घर बनाने के लिए सबसे उत्तम स्थान दक्षिण पूर्व या अग्नि कोण होता है। यदि किसी कारणवश आप रसोई घर को दक्षिण कोण या अग्नि कोण में नहीं बना सकते तो दूसरे विकल्प के रूप में रसोई घर को उत्तर पश्चिम या वायव्य कोण में भी बनाया जा सकता है। इस दिशा में रसोई घर बनाने का कारण यह है कि इस दिशा का संबंध वायु तत्व से होता है और अग्नि को जलाने के लिए वायु तत्व की ही जरूरत होती है, इसलिए इस दिशा में भी रसोई घर बनाया जा सकता है। लेकिन इस दिशा में रसोई घर होने से घर के लोगों को विश्राम करने का समय कम ही मिलता है, जिससे परिवार में तनाव का माहौल बना रहता है। इसके अलावा इस दिशा में रसोई घर होने से घर के सदस्य एक दूसरे पर आरोप लगाने से भी नहीं टिकते हैं। इसीलिए अगर आप इस दिशा में रसोई घर बनाएं तो इन बातों से थोड़ा सतर्क रहने की जरूरत है। घर की उत्तर दिशा में रसोई घर बनाना बहुत ही अशुभ होता है। इस दिशा में बना रसोई घर आर्थिक नुकसान देता है, क्योंकि उत्तर दिशा में धन के देवता कुबेर का स्थान है। अगर रसोई घर इस दिशा में बना होगा तो समझिए कि आप कुबेर को जला रहे हैं। इसका मतलब यह है कि आप धन को जला रहे हैं। आप धन कमाते रहेंगे और धन जलता रहेगा, क्योंकि रसोई घर में अग्नि तत्व होता है। इस दिशा में रसोई घर होने से घर का खर्चा बहुत ही बढ़ जाता है, जिससे घर की आर्थिक स्थिति खराब होनी शुरू हो जाती है, जिससे आर्थिक हानि और दिवालियेपन का भय बना रहता है। इसके अलावा जिंदगी में मिलने वाले नए अवसरों में भी कमी हो जाती है। इसलिए घर की उत्तर दिशा में रसोई घर कभी नहीं बनाना चाहिए। घर के उत्तर पूर्व, घर के उत्तर पूर्व या ईशान कोण में रसोई घर बनाना बहुत ही अशुभ माना जाता है, क्योंकि यह दिशा अग्नि तत्व के विपरीत जल तत्व से संबंध रखती है। जब जल तत्व और अग्नि की ऊर्जाओं का मेल होता है तो इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ जाता है। इसलिए इस दिशा में रसोई घर बनाना वर्जित है। इस दिशा में रसोई घर बनाने से घर के सदस्यों का स्वास्थ्य हमेशा खराब रहता है। घर में धन की कमी रहती है, वंश वृद्धि रुक जाती है और मानसिक तनाव आदि परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा इस दिशा में vastu पुरुष का सर भी होता है। इस दिशा में रसोई घर होने से vastu पुरुष के सिर को नुकसान होगा, जिससे घर के सदस्यों को दिमाग से संबंधित कई प्रकार की गंभीर बीमारियां भी हो सकती हैं। इसलिए घर के उत्तर पूर्व या ईशान कोण में रसोई घर कभी नहीं बनाना चाहिए। घर की पूर्व दिशा में बना रसोई घर समाज में लोगों से जुड़ने में मदद करता है, लेकिन इस दिशा में रसोई घर बनाने से घर की कमाई का ज्यादा हिस्सा सामाजिक कार्यों पर खर्च होता है। इसके अलावा इस दिशा में रसोई घर होने से पारिवारिक सदस्यों के स्वभाव में रूखापन आ जाता है और घर के सदस्य एक दूसरे पर आरोप लगाने से भी नहीं डरते हैं। इसलिए घर की इस दिशा में भी रसोई घर बनाना श्रेष्ठ नहीं माना जाता है। यदि आपको घर में रसोई घर बनाने के लिए उचित स्थान नहीं मिल रहा है तो दूसरे विकल्प के रूप में आप इस दिशा में भी रसोई घर बना सकते हैं। पूर्व दिशा में बना रसोई घर केवल धार्मिक भवनों के लिए ही उपयुक्त माना जाता है, लेकिन घर की पूर्व दिशा में बना रसोई घर श्रेष्ठ नहीं माना जाता है। इसलिए घर की पूर्व दिशा में रसोई घर केवल जगह की कमी के कारण ही बनाना चाहिए। घर की पश्चिम दिशा में भी रसोई घर बनाना शुभ नहीं माना जाता है। इस दिशा के स्वामी वरुण देवता हैं, जो कि जल के देवता हैं। इस दिशा का संबंध जल से होने के कारण इस दिशा में रसोई घर शुभ फल नहीं देता है। इस दिशा में रसोई घर बनाने से आए दिन अकारण ही घर में kalesh होता रहता है और कई बार संतान की तरफ से भी परेशानी होती है। इसलिए घर के पश्चिम दिशा में भी रसोई घर बनाना शुभ नहीं माना जाता है। घर की दक्षिण दिशा में रसोई घर बनाना शुभ नहीं माना जाता है, क्योंकि दक्षिण दिशा में रसोई घर बनाने से आर्थिक नुकसान हो सकता है। कोई भी काम देरी से पूरा होगा। घर के सदस्यों को क्रोध आता है, वे मानसिक रूप से हमेशा परेशान रहते हैं। घर के सदस्यों में हमेशा बेचैनी बनी रहती है और उनका स्वास्थ्य भी खराब रहता है। इसलिए घर की दक्षिण दिशा में भी रसोई घर कभी नहीं बनाना चाहिए। घर के दक्षिण पश्चिम या नैऋत्य कोण में रसोई घर कभी नहीं बनाना चाहिए। इस दिशा में बना रसोई घर बहुत ही अशुभ फल देता है, क्योंकि इस दिशा के स्वामी राहु ग्रह है, जो कि एक उग्र ग्रह है। इस दिशा में रसोई घर होने से घर का खर्च बहुत ही बढ़ जाता है, जिससे घर में आर्थिक हानि और घर में छोटी-छोटी समस्याएं बढ़ जाती हैं। घर का एक सदस्य शारीरिक और मानसिक रोग का शिकार हो जाता है।
और घर में ग्रह kalesh के कारण अशांति का माहौल बन जाता है। इसके अलावा vastu पुरुष के पाँव भी इसी दिशा में है। इस दिशा में रसोई घर होने से vastu पुरुष के पैरों को नुकसान होगा, जिससे घर के एक सदस्य को पैरों से संबंधित कई प्रकार की बीमारियां हो सकती हैं और घर के लोगों को जिंदगी में स्थिर और सफल होने में भी मुश्किलें आती हैं। इसलिए घर के दक्षिण पश्चिम या नेतृत्व कोण में रसोई घर कभी नहीं बनाना चाहिए। घर या भवन के मध्य भाग यानी कि ब्रह्म स्थान में रसोई घर कभी नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि इस स्थान से ही ऊर्जा पूरे घर में प्रवाहित होती है। इस स्थान पर अग्नि का प्रवेश होने से घर के सदस्यों में अनबन होती रहती है, जिससे घर में अशांति का माहौल बना रहता है और इसके कारण घर के लोग हमेशा मानसिक रूप से परेशान रहते हैं। इसके अलावा इस स्थान पर रसोई घर बनाने से घर के सदस्यों का स्वास्थ्य कभी ठीक नहीं रहता, उन्हें पेट से संबंधित कई प्रकार की बीमारियां हो जाती हैं। इसलिए घर के मध्य भाग या ब्रह्म स्थान में रसोई घर कभी नहीं बनाना चाहिए। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।